एक बड़ा अच्छा सवाल आया है, मुझे लगता है कि मैं उस पे थोड़ा ज़्यादा बोलना चाहता हूं कि लोग RSS और IS-IS को क्यों जोईन करते हैं? हमारे हैं हिंदी में कहावत है, भैव उनों प्रीत न होई गुसाई जब लोग डरे होते हैं तो धरम की शरण में जाते हैं और आजकल तो आपको मालूम है कि धरम का धंधा बहुत चल रहा है मिडिल क्लास में खास करके बहुत ज़्यादा ओशंतोस है देर लाग की सेलरी पाने के बावजूद घर में सांती नहीं है तो इस सांती की प्रयास के मतलब सांती को ढूंडने के लिए वो बावाओं को आउट्सोर्स कर दिये हैं कि उनके पास सांती है तो वहां जाकर के थोड़ा सा ले लेंगे उसी तरीके से धरम जो है उसके पास मतलब इसलिए हम कई बार धरम का बिरोध भी नहीं करते हैं कि जहां जब आपका कोई नहीं दिखता है तो आपको भगवान की याड आती है तो कम से कम ये psychological relief तो लोगों के पास रहे जब उसको घर से धोखा मिले जो की मिलना ही है जीवन में नौकरी ना मिले एक सिख्छा ना मिले तो कोई तो रहे उसके पास तो लेकिन ये जो दो संस्थान है आईएस और आरेसस ये तो धरम का भी इस्तेमाल करने है मतलब इनको धरम सभी कोई लेना देना नहीं है आम इंसान की धारना ये होती है मैं बार बार आपको बोलता हूँ कि लोग जो बीजेपी को वोट देते हैं वो नहीं जानते हैं कि मुझे क्या बोले हैं सावरकर क्या बोले हैं उनको ये लगता है कि पिछला बिधायक कॉंग्रेसी था, काम नहीं किया, रोट नहीं बनाया, इसलिए BJP को वोट दे देते हैं. इसको थोड़ा समझना परेगा हमको कि actually होता क्या है. हमको लगता है कि हम लोग react ज्यादा करते हैं, काम कम करते हैं. हम लोग भी अगर काम ज्य चलाते हैं. बचपन में ही बच्चे को, उसके माइंड को वो कैप्चर कर लेते हैं. और जब वो स्कूल से निकलता है, तो फिर कॉलेज में, अभी जारखन के अंदर वो लोग कमल कलब शुरू कर रहे हैं. पब्लिक फंडेट जो रिसोर्सेज है उसका इस्तेमाल करके अप रिवासियों के बीच में उनका बनवाशी कल्यान समिती चलती है. अब तो माइनरिटी को भी कैप्चर करने के लिए उन्होंने एक मुस्लिम फ्रंट बना दिया है. तो वो ड्राउन पे बहुत काम करते हैं. और इस वजह से लोग उनके साथ जुडते हैं. नहीं तो उसमें मतलब कितनी बोगस बात है उसको मैं आपको बताता हूँ. एक वीडियो दिखा था उसमें ये दिखाया था कि मुझफर नगर के अंदर उस इलाके में RSS जो है सुबा-सुबा लोगों को लाठी चलाने की ट्रेनिंग देता है और ये कहता है कि IS-IS का हमला होने वाला है. सप को ये लोग फैलाते हैं समाज के अंदर और दोनों एक दूसरे की मदद करते हैं. तो अगर RSS बढ़ा होगा तो आटोमेटिक जो है इसलामी के लिए स्पेस समाज के अंदर बनेगा. अब मैं आपको बार बार ये बात बोलता हूँ कि अगर मुस्लिम लीग चुनाव जीत क्या होता और कॉंग्रेस चुनाव हार गई होती तो देश का बटवारा नहीं होता. ये जो इस देश का सेकुलर क्रेडेंसियल है वो सिर्फ किसी पॉलिटिकल पार्टी के ऊपर निलभर नहीं करता है. वो हमारा ट्रेडिशन है. वो बुद्ध की परमपरा, कबीड की परम गुरु नानक की परमपरा, सुफिजम का जो इतना स्ट्रॉंग ट्रेडिशन इस देश के अंदर रहा है. उसके चलते एक सेकुलर क्रेडेंसियल है. तो पूरी की पूरी जनता जो है वो कमुनलाइज नहीं हो गई है. मैं आपकी बात से सामत नहीं हूँ. पूरी की पूरी है इस बात को आप समझिये कि अपना चेहरा छोर करके मोधी का हवालागा करके घुमता है. तो उसको समझ में नहीं आता है कि तुम नौजवान हो, तुम पैसत बरस के आदमी को अपना नेता मनते हो, युवा नेता कहते हो उसको. तो ये समस्दारी का सवाल है. कितने अच्छा है जिसमें एजुकेशन और यूथ के लिए इंप्लाइमेंट और जो सबसीडी का जो मतलब एलोकेशन है उसको बढ़ाएंगे, सिख्छा के बजट को बढ़ाएंगे, सरके बनाएंगे, इसका घोसना पत्र कम से कम कितना अच्छा किसका है. और उसके बाद जब अगली बार पांच साल के बाद चुना होगा तो इस बात में डिसकासन करेंगे कि इसने जो है अपने घोसना पत्र के हिसार से काम नहीं किया है लिए इसको वोट नहीं देंगे. वोट कहां से देता है लोग? जाद देखकर के वोट देगा, धरम देखकर के वोट देगा, और ये सब कुछ, मैं इतना परिशान हो गया, मुझे अपनी जाती के बारे में बिहार में नहीं मालूम चला था, मुझे जेएनियू आगर के पता चला, वो भी चुना होगे समय. तो ये जब जेएनियू में पढ़ने वाला आदमी अगर इतना कास्टिस्ट है और जो आप बिहारी बोल करके एक्स्लूट कर देगा, कभी बोलेगा कि इसको बढ़िया अंग्रेजी नहीं बोलने आता है, कभी ये बोल करके एक्स्लूट कर देगा कि इसके पास ड्रेसिंग सेंस नहीं है, एक्स्लूजन के अलगराद लेवल होते हैं, और इसी इसी डिफरेंसेज मे हमारा सवाल यही है कि आज के समय में अगर आप सोशल ट्रांसफर्मेशन चाहते हैं अगर आप चाहते हैं कि टेरर सोसाइटी के अंदर खतम हो तो क्या हो सकता है आपको एक्वालिटी के प्रियास करने परेंगे कितना स्मार्टी जो है वो यूज करता है एकल हिंदू एकल हिंदू का नाड़ा है आरेसस का दलितों के लिए चवका चक्की प्रोग्राम चलाया कि एक ब्रहमन जी जाते हैं और दलित के घर में बैठ करके खाना खाते हैं बहुत बढ़िया एक बार जो है उन दलितों को उठा करके अपने घर लाईए और खाना खिलाईए अपने बेटी की साधी करा दीजिए तब समझेंगे ये जो तरीका है इसको आपको समझने की जरूरत है कि किस तरीके से आप उसको वर्किंग क्लास कहिए आप उसको दलित कहिए पिछड़ा कहिए आदिवासी कहिए महिला कहिए मुसलमान कहिए गरीब कहिए किशान कहिए या सब कुछ को मिला करके बिहरी कह दीजिए दिल्ली में तो ये सब्द आपको बहुत सुनते होगा, तो किस तरीके से आपको बाटा जाता है, इस बाटने की लड़ाई को हमको समझना परेगा, और जो लर रहा है, बार बार समझिये, जो लर रहा है न, उसी को टेरराइज करने के लिए टेररी जाना है, जो सोया हुआ है उसके लिए उसको क्या दिक्कत है, उसको तो बहुत अच्छे से वो चला रहा है, उसको कोई दिक्कत नहीं है, उसको और जो दूसरे लोग हैं, जो एक्स्ट्रीम बात करते हैं, उससे दिक्कत नहीं है, उसको मैंने क्या कहा, उसको दिक्कत किस से होती है, उसको दिकत संद पूर्जगार नहीं दे सकता है, सबको सिक्षा नहीं दे सकता है और जो इस सवाल पे लड़ेंगे उनको टेरराइज किया जाएगा, टेरराइज किया जा रहा है, लेकिन उसका एक ही रास्ता है जो आपने कहा कि जो अच्छे प्रोग्राम इस देश के अंदर पहले से बने तो उसमें मतलब कितनी बोगस बात है उसको मैं आपको बताता हूँ, एक बीडियो दिखा था उसमें ये दिखाया था कि मुझफर नगर के अंदर उस इलाके में RSS जो है सुबा सुबा लोगों को लाठी चलाने की ट्रेनिंग देता है और ये कहता है कि AIS-AIS का हमला हो गय तो वो AK-47 से एटैक करेगा और ये उसका मुकावला लाठी से करेगा तो दर असल क्या करते हैं ये लोग? खौफ, डर, जो टेरर है उसको ये लोग फैलाते हैं समाज के अंदर और दोनों एक दूसरे की मदद करते हैं तो अगर RSS बढ़ा होगा तो आटोमेटिक जो है इस ये जो इस देश का secular credential है वो सिर्फ किसी political party के उपर निर्भर महीं करता है वो हमारा tradition है वो बुद्ध की परमपरा, कबीड की परमपरा, गुरु नानक की परमपरा, सुफीजम का जो इतना strong tradition इस देश के अंदर रहा है उसके चलते एक secular credential है तो पूरी की पूरी जनता जो है वो काम करते हैं और political economy को इतने अच्छे तरीके से उन्होंने master किया है कि लोगों को रोजगार मिलनी नहीं है 65% youth और कितना बड़ा बकलूल है इस बात को आप समझिये कि अपना चेहरा छोर करके मोधी का हवा लगा करके घुमता है तो उसको समझ में नहीं आता है कि तुम नौजवान हो तुम्हारे अंदर चीजों को करने की छमता है तुम पैसेट बरस के आदमी को अपना नेता मनते हो युवार नेता कहते हो उसको तो यह समझदारी का सवाल है कितने नौजवान है मुझे बताइए कि वोट देने से पहले इस बात का discussion करते हैं कि देखते हैं क कौन सी political party का हम A.B. का नाम नहीं लेते हैं घोषना पत्र सबसे अच्छा है जिसमें education और youth के लिए employment और जो subsidy का जो मतलब allocation है उसको बढ़ाएंगे सिछा के budget को बढ़ाएंगे सरके बनाएंगे इसका घोषना पत्र कम से कम कितना अच्छा किसका है और उसके बाद जब अग घोषना पत्र के हिसार से काम नहीं किया है लिए इसको वोट नहीं देंगे वोट कहां से देता है लोग जाद देखकर के वोट देगा धरम देखकर के वोट देगा और ये सब कुछ मैं इतना परेशान हो गया मुझे अपनी जाती के बारे में बिहार में नहीं मालुम चला तो यह जब जेएनियू में पढ़ने वाला आदमी अगर इतना कास्टिस्ट है और जो आपने सवाल पूछा बहुत इंट्रेस्टिंग सवाल है हम लोगों को तो ज्यादा तरसना पता ही नहीं चलता है कि शोशन क्या है जो शोशक होता है उसको मालूम है कि किसके साथ कैसे श होते हैं और इसी इसी डिफरेंसेज में तो हम फसे हुए है हम कहते हैं कि वो कश्मीडी है ये बिहारी है वो महिला है ये हिंदू है वो मुसल्मान है ये बरेलवी है ये देवबंदी है इसी में तो हम फसे हुए है हमारा सवाल यही है कि आज के समय में अगर आप सोशल ट् प्रोग्राम चलाया कि एक ब्रह्मन जी जाते हैं और दलित के घर में बैठ करके खाना खाते हैं बहुत बढ़िया एक बार जो है उन दलितों को उठा करके अपने घर लाई और खाना खिलाई अपनी बेटी की साधी करा दीजिए तब समय एक बढ़ा अच्छा सवाल आया है म लोग डरे होते हैं तो धरम की शरण में जाते हैं और आजकल तो आपको मालूम है कि धरम का धंदा बहुत चल रहा है मिडिल क्लास में खास करके बहुत ज्यादा आशंतोस है डेलाग की सेलरी पाने के बावजूद घर में संती नहीं है तो इस संती की प्रियास के मतलब को ढूंडने के लिए वो बाबाओं को आउट सोर्स कर दिये हैं कि उनके पास सांती है तो वहां जाकर कि थोड़ा सा ले लेंगे उसी तरीके से धरम जो है उसके पास मतला इसलिए हम कई वार धरम का बिरोध में नहीं करते हैं कि जहां जब आपका कोई नहीं दिखता है तो आपको भगवान की याद आती है तो कम से कम ये साईकलोजिकल रिलीव तो लोगों के पास रहे जब उसको घर से धोखा मिले जो की मिलना ही है जीवन में नवकरी ना मिले एक सिक्षा ना मिले तो कोई तो रहे उसके पास तो लेकिन ये जो दो संस्थान है I.S.R.S.S. ये नहीं जानते हैं कि मुंझे क्या बोले हैं, सावरपेर क्या बोले हैं, उनको ये लगता है कि पिछला भिधायक कॉंग्रेसी था, काम नहीं किया, रोट नहीं बनाया, इसलिए BJP को वोट दे देते हैं, इसको थोड़ा समझना परेगा हमको, कि एक्चली होता क्या है, हमको संगठन है RSS के, और सबसे जो इंपोर्टेंट काम वो करते हैं, वो स्कूल चलाते हैं, बच्पन में ही बच्चे को, उसके जो है, माइन को वो कैप्चर कर लेते हैं, और जब वो स्कूल से निकलता है, तो फिर कॉलेज में, अभी धार्खन के अंदर वो लो कमल कलब शुर करती है, अब तो माइनरिटी को वी कैप्चर करने के लिए उन्होंने एक मुस्लिम फ्रंट बना दिया, तो वो ड्राउन पे बहुत काम करते हैं, और इस वजह से लोग उनके साथ जुड़ते हैं, नहीं